Hello students, Good morning, आज इस वीडियो में हम सामाजिक अध्यन का पार्ट साथ पढ़ेंगे जिसका नाम है मिट्टी या मिरदा, ठीके बच्चों तो चलिए श्टार्ट करते हैं, परीचे मिट्टी अर्थात मिरदा हमारे सबसे महत्विपूर्ण प्राकृतिक संसादनों में से एक है, है प्रकृती द्वारा दिया गया, अमूल उपहार है, हम अपने दैनिक जीवन की समस्त आवश्यक्ताओं को पूर्ण करने के लिए प्रत्यक्च या प्रत्यक्च रूप से मिट निर्वर रहते हैं, तो बच्चो इस चेप्टर में हम मिट्टी या जिसको बोलती हैं मृर्दा उसके बारे में पड़ेंगे, किस पिरकार से मिट्टी हमारे दैनिक जीवन में उप्रत्यां कितने पिरकार की होती हैं, औटिक है बच्चो तो चलिए श्टार्ट करते हैं पृत्वी के संपून ठोस वाग को भूमी कहते है यह विविन पिरकार की चटानों आदी से बनी है भूमी की सबसे उपरी परत मिट्टी कहलाती है तो बच्चों जितना भी पृत्वी पर जो ठोस वाग है वो क्या है भूमी है उसके अलावा सब क्या है जल है यह विविन पि जीवों और पेड़ पौधों की सड़े गले जयब पधारतों के मिलने से हुआ है तो मिट्टी का निर्माण कैसे हुआ है बच्चों चट्टानों की तूटने मरत्यानी मरे हुए जीवों और पेड़ पौधों की सड़े गले जयब पधारतों के मिलने से हुआ है मिट्टी के निर्मान की प्रक्रिया एतनी धीमी है कि इसकी एक प्रत बनने में हजारों वर्ष लग जाती है जल और बायू की मिट्टी के निर्मान में सायक होती है तो बचों जब चटाने तूटती है उसको मिट्टी बनने में हजारों वर्ष लग जाती है ठीक है इसकी जो प्रक्रिया 6 परकार की मिट्टी पाई जाती है नमर 1 जलोड मिट्टी नमर 2 काली मिट्टी नमर 3 लाल मिट्टी नमर 4 रेतिली मिट्टी नमर 5 लेटेराइट मिट्टी और नमर 6 परवती मिट्टी इन 6 परकार की मिट्टियों को बच्चों हम डिटेल में पढ़ेंगे ठीक है तो सबसे पहले दी हूई ये जलोर मिट्टी यह मिट्टी उत्तर के विसाल मैदानों में पाई जाती है इसे दौमट मिट्टी भी कहती है इस मिट्टी में बालू और चिकनी मिट्टी बरावर मात्रा में मिली रहती है जिस कारण है मिट्टी किरसी के लिए अधिक उपचाओ होती है इसमें गेहूं, धान, गन्ना, तिलहन, आदी की खेती की जाती है तो बच्चो जो जलोड मिट्टी है वो भारत के कौन से मैदान? उत्री जो मैदान है, यहाँ पर जो दिख रहा है मैप में ये वाला भाग तीके, इसमें कौन से मिट्टी पाई जाती है? जलोड मिट्टी तीके, एक ग्रीन कलर से बना हुआ है, ग्रीन ग्रीन जो दिख रहा है, उसमें कौन से मिट्टी है? जलोड मिट्टी है तीके और इसको दौमेट मिट्टी भी कहती है इस मिट्टी में बालू और जो चिकनी मिट्टी होती है वो बरावर मात्रा में मिली होती है तीके इसलिए इस मिट्टी में जो प्रिशी होती है वो कैसी होती है अच्छी होती है और यह मिट्टी अधिक उपचाओ होती है तीके आगे दी हुई है एगली मिट्टी काली मिट्टी दस्चिन के पठार उत्री भाग में पाई जाती है इसका निर्मान जॉला मुखी से निकलने वाले लावा तथा उससे बनी चटानों से होता है राख की मात्रादिक होने के कारण है मिट्टी बहुत उपजाओ होती है है मिट्टी कपास की खेती के लिए सरवादिक उपयोगी होती है इसके अत्रिक इसमें गेहों तथा गन्ना भी गन्ना की भी पैदावार अच्छी होती है तो बच्चों हम मैप में देखते हैं काली होती है ठीक है यह भारत के मद में बोल सकते हैं भारत के मद में पाई जाती है और इस मिट्टी का निर्माण कैसे होता है जाला मुकी से निकलने वाले लावा तथा उससे बनी चटानों से होता है ठीक है और इसमें प्रमुक फ Muse कौन कौन सी वो जाती है प्रमोग जो फसल होती है वो कपास के लिए बहुत अच्छी होती है इसके अत्रिक्त गेहूं वगन्ना की भी खेती की जाती है ठीक है साइड में बॉक्स दिया हुआ है क्या आप जानती है एक औसत मिट्टी में पैतालीस प्रतीसत खनिच पच्चास सरीवचो पची प्रतीसत जल पच्चीस प्रतीसत बायू तथा पांच प्रतीसत जैप पदार्थ होती है ठीक है आगे है लाल मिट्टी दशिन पठार के अन्य भागों में कंकडीली तथा पत्रेली मिट्टी पाई जाती है जिसे लाल मिट्टी कहती है इस मिट्टी में लोहित तत्वी की अधिक्ता होती है, है मिट्टी कम उपजाओ होती है, इसमें जवार बाजरा मुणफली आधी की खेती की जाती है, तो जो लाल मिट्टी होती है वच्छों, वो दशिन के पठारी वागों में पाई जाती है, हम मैप में देखते हैं उपर, यह जो रेड रेड कलर से दिखा, यह कौन सी मिट्टी है, लाल मिट्टी है, ठीके, यह कहां पर पाई जाती है, दशिन के पठार में, ठीके, और यह कैसी होती है, कंकडेली तता फत्रीली मिट्टी होती है, ठीके, इसका रंग जो होता है, वो लाल कलर का होता है, और इसमें रंग किस वज़े से लाल होता है इसमें लोह तत्वी की अधिता होती है ठीक है और ये मिट्टी होती है वो बहुत कम उपचाओ होती है इसमें जुमार माजरा बाजरा मूमफली आदी की खेती की जाती है ठीक है बच्छो आगे दिया हुआ है चित्रों को देखकर मिट्टी के नाम लेकिए तो पहले नमबर पर कौन सी मिट्टी दी हुई है वच्छो काली मिट्टी तो उसके नीचे हम लेकेंगे काली मिट्टी फिर याँ पर दी हुई है लाल मिट्टी तो उसकी नीचे हम लेकेंगे लाल मिट्टी और ये कौन सी मिट्टी है वच्छो जलोड मिट्टी तो उसके नीचे लिग दे है इसे बलूई मिट्टी भी कहते हैं रेत की मात्रा अधिक होने के कारण यह मिट्टी कम उच्जाओ होती है परंतु सिचाई की विवस्ता होने पर इसमें ज्वार बाजरा मूंग आदी फसले उगाई जाती है तो बच्चों जो रेत दिल्ली मिट्टी है वो भारत के किस चेतर में पाई जाती है पश्मी चेतर में जिसे हम रेगिस्तान वाला चेतर कहते हैं और इस मिट्टी का यह दूसरा नाम है बलोई मिट्टी ठीक है और इसमें कौन-कौन सी फसल की जाती है ज्वार वाजरा मूंग आदी ठीक है आगे है लेटरा रंग जैसी होती है है मिट्टी रेतेली ततरलाल मिट्टी की अपेक्षा अधिक उपजाओ होती है यह चाय कहवा काजू आदी की फसनों के लिए अच्छी होती है तो बच्चों जो लेटर गाइट मिट्टी होती है वो कहां पाई जाती है समुद्ट तट्ये बागो में और कैसे होता है चट्टानों द्वारा होता है और इसका रंग जो होता है वो इट के जैसा होता है ठीक है और है मिट्टी रेतिली मिट्टी और लाल मिट्टी के अफेक्छा अधिक उपजाओ होती है और इसमें जो फिर्मूप फसले उगाई जाती है वो कौन कौन सी है चाई काजू आदे ठीक है आगे है अगली परवती मिट्टी परवती मिट्टी हिमालाए के परवती वागों में पाई जाती है यह मिट्टी लाल रंगी तथा कंकर फत्तर युक तो होती है इस मिट्टी में चूने तता लोहे का अंस अधिक होता है परवती मिट्टी अधिक उपज के लिए अच्छी मानी जाती है इसके अत्रिक इसमें चाय मसाले आदी उगाए जाती है तो बच्चो जो परवती मिटी है वो अधिकतर कहाँ पाई जाती है हिमाले परवत वाले भागों में ठीक है और जो कैसी रहती है कंकरफता रियुक्त होती है और यह अधिक उगजाओ भी नहीं होती है ठीक है और इसमें जो फसले मुख के उगाई जाती है वो कौन-कौन सी होती है फलों की खेती अधिकतर होती है यहाँ पर उसकी अलावा चाय और मसाले की फसल भी उगाई जाती है ठीक है बच्चो आगे दिया हुआ है म्रदा अपरदन तथा उसका संडक्षन तो म्रदा अपरदन क्या होता है बच्चो और उसका संडक्षन किस प्रकार से करना चाहिए उसके बारे में हम पढ़ते हैं तेज आंधी, बाड, बरसा पसूं का अतीचारण आदी भाय कारणों से भूमी की उपरी परत नश्ट हो जाती है इस भाय कारणों से भूमी की उपरी परत का नश्ट होना मृदा अपरदन कहलाता है मृदा अपरदन मृदा अपरदन के कारण भूमी की उर्वरा सक्ति कम हो जाती है तो बच्चो मृदा अपरदन कैसे होता है? तेज आंधी, बार्ड, बर्सा, पसुओं का अति चारण यानि अत्यधिक चारण से आदी भाईरी कारणों से भूमी की जो उपरी परत है वो नश्ट हो जाती है इन बायकार्णों से भूमी के उपरी परत का नश्ट होना ही क्या कहलाता है मृदा अपर्दर और उसके बाद जो मृदा या मिट्टी है वो कैसी हो जाती है अनुप जाओ हो जाती है उसकी उरवरा सक्ती कम हो जाती है आगे दिया हुआ है मिर्दा अपर्दा रोकने तता मिट्टी की उर्वर्टा बनाय रखने के लिए इसका संडक्षन आवश्यक है जिसके लिए निम्न उपाय किये जाने चाहिए नमर एक पहाड़ी चेत्रों में स्रीलीदार केत बनाकर केती करनी चाहिए दूसरा पॉइंट है खेतों के किनारे मेड बनानी चाहिए तीसरा है नद्यों तता खेतों के किनारे व्रक्ष लगानी चाहिए चौता है पसूँ के अन्यंतरित चराई पर रोक लगानी चाहिए तीक है आगे दिया हुआ है मुक्खि विन्डू पृत्वी के संपून ठोस वाकू भूमी कहती है भूमी की सबसे उपरी परत मिट्टी कहलाती है भारत में मुकिता छे प्रकार की मिट्टी पाई जाती है जलोड मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, रेतीली मिट्टी जिसको हम बलूई मिट्टी भी बोलते हैं लेटराइट मिट्टी तदा परवती मिट्टी ठीक है बच्चो आगे है आगला पॉइंट परवती मिट्टी हिमाला के परवती भागों में पाई जाती है तेज आंदी बाढ़ बरसा आदी भायकारकों से भूमी की उपनी परत का नश्ट होना म्रदा अपरदन कहलाता है बच्चो इस वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगी ठीक है अगली वीडियो में इसकी जो अब्यास प्रिश्ण है उनको हल करेंगी